नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं सुनैना और आज के इस वीडियो में मैं आपको wrap Top की कटिंग एंड स्टिचिंग बताऊंगी। ये टॉप काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है एंड इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा इजी एंड सिंपल है। So now let's get started. इस टॉप को मैंने बचे हुए फैब्रिक से क्रिएट किया है। आप इसे एक मीटर के फैब्रिक से भी बना सकते हैं। अगर आपको टॉप की लेंथ कम रखनी है तो आप एक ब्लाउज पीस से भी इस टॉप को क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं फैब्रिक को ओपन करती हूँ और ये दो पीसेस बचे थे मेरे पास। इस फैब्रिक को मैंने एक के ऊपर एक इस तरह से रख लिया है, ठीक है। और ये फैब्रिक की लेंथ है और ये विड्थ है। अब इसे लेंथ वाइज फोल्ड कर लेंगे इस तरह से, तो ये फोल्ड इसमें हो जाएगा। और फोल्डेड वाली साइड को मैं अपनी तरफ कर ले रही हूँ और यहाँ से मार्क करेंगे नेक विड्थ के लिए। तो इसके लिए मैं तीन इंच पर निशान लगाऊंगी। अब यहाँ से नेक डीप के लिए मार्क करेंगे, तो इसके लिए मैं 4.5 इंच पर मार्क कर रही हूँ। एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर एक रेक्टेंगुलर शेप ड्रॉ कर लेंगे एंड यहाँ से नेक के लिए राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। शोल्डर्स के लिए मैं 9 इंच पर मार्क कर रही हूँ। आप पूरे फैब्रिक को भी ले सकते हैं अगर आपको स्लीव्स की लेंथ ज़्यादा चाहिए। अब इस फैब्रिक के लेंथ को मेजर कर लीजिए और इसके मिड पॉइंट पर मार्क कर लीजिए। तो ये मैंने मिड पॉइंट पर मार्क कर लिया है। अब इस पॉइंट को शोल्डर वाले पॉइंट से मैच कर देंगे। इस तरह से इंच टेप को तिरछे में रखते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो मार्किंग कंप्लीट हो गई है। इसमें इतनी ही मार्किंग करनी होती है और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये शोल्डर से शोल्डर्स को भी इस तरह से कट कर लेंगे। अब इसे ओपन करेंगे और अंदर वाले पार्ट को बाहर निकाल लेंगे। अब इस पार्ट को फिर से सेट कर लेंगे और फ्रंट नेक को थोड़ा सा डीप कर लेंगे। तो ये कटिंग मैंने कर ली है। कटिंग हो जाने के बाद फोल्डेड वाली साइड से एक मार्क लगाएंगे 3.5 इंच पर। ये मार्किंग मैंने की है टक्स बनाने के लिए। यहाँ से टक्स के लिए मार्किंग आपको कर लेनी है फ्रंट और बैक दोनों साइड में। अब इसके लिए स्ट्रिप को रेडी करेंगे। स्ट्रिप को रेडी करने के लिए मेरे पास ये छोटे छोटे पीसेस हैं। इन सभी को मैं ज्वाइन कर लूँगी और एक लंबी स्ट्रिप को रेडी कर लूँगी। और नेक के फिनिशिंग के लिए कुछ और स्ट्रिप्स कट करने होंगे, तो ये मैंने कुछ और स्ट्रिप्स की कटिंग कर ली हुई है इस तरह से, और इन सभी को मैं ज्वाइन करूँगी।
तो जैसे ब्लाउज़ में टक्स बनाते हैं, सेम उसी तरीके से यहाँ भी आप टक्स बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ प्लीट्स बनाऊंगी। तो देख सकते हैं मैंने ये छोटे-छोटे दो प्लीट्स बना लिए लिए हैं, फ्रंट और बैक दोनों साइड में। और मैं इसकी सीधी साइड पर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से दो छोटे-छोटे प्लीट्स मैंने बनाए हैं। आप चाहें तो ब्लाउज़ की तरह भी प्लीट्स को बना सकते हैं। और ये दूसरा साइड है, इस साइड पर भी मैंने दो छोटे-छोटे प्लीट्स बना लिए हैं। सेम इसी तरीके से आपको भी प्लीट्स बना लेने हैं। अब इन दोनों पार्ट्स को ज्वाइन कर लेना होगा। तो देखिए इस तरह से रख लेंगे और दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखते हुए इस तरह से दोनों की शोल्डर्स पर हाफ इंच का सिलाई मार्जिन रखते हुए दोनों को ज्वाइन कर लेंगे। इस तरह से मैंने दोनों शोल्डर्स को ज्वाइन कर लिया है। अब नेक की फिनिशिंग के लिए ये और स्ट्रिप को इस तरह से रखते हुए ज्वाइन कर लेंगे। मैंने टॉप को सीधा रखा हुआ है और ये और स्ट्रिप जो है इसे हाफ इंच का फोल्ड कर लेंगे अंदर की साइड और यहाँ पर रखकर हाफ इंच का सिलाई मार्जिन या थोड़ा सा सिलाई मार्जिन रखते हुए स्टिच कर लेंगे पूरे राउंड में। अब ये स्ट्रिप जो है इतना एक्स्ट्रा है तो इसे मैं कट कर लूँगी। अब इस और स्ट्रिप को सीधा करके यहाँ पर पूरे राउंड में टॉप स्टिच लगा लेना है। लेकिन टॉप स्टिच लगाने के पहले पूरे नेक राउंड में स्मॉल कट्स लगा लेंगे जिससे स्ट्रिप को पलटने में आसानी हो। तो मैंने टॉप स्टिच लगा ली है। अब जो है इसे डबल में फोल्ड कर लेंगे अंदर के साइड और यहाँ पर किनारे पर सिलाई लगाएंगे। तो ये नेक की सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। अब धागे को कट कर लेंगे और देख सकते हैं इस तरह से नेक की फिनिशिंग हो गई है। अब इसके साइड्स को डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और टॉप के फ्रंट बॉटम से सिलाई को स्टार्ट करेंगे और बैक पोर्शन तक सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए एक साइड पर सिलाई मैंने लगा ली है। इसी तरीके से सिलाई को लगा लेना है और सेम इसी तरीके से इसके ये दूसरे वाले साइड पर भी सिलाई को लगा लेना है। एंड सिंपली हमने दोनों साइड्स पर फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा ली है। तो आप देख सकते हैं नेक की फिनिशिंग भी हो गई है और इसके दोनों साइड्स को भी मैंने फोल्ड कर लिया है। अब इसके बॉटम को यहाँ पर बेल्ट को स्टिच करेंगे। तो ये मैंने बेल्ट के लिए फैब्रिक लिया है। इसकी विड्थ है थ्री इंच और इसकी जो लेंथ है एक साइड की फिफ्टी थ्री इंच है। इस बेल्ट को जो है दोनों साइड्स पर स्टिच करना है। तो एक को इस साइड पर स्टिच करेंगे और दूसरे को इस साइड पर स्टिच करेंगे।
बेल्ट के सेंटर पर एक मार्क लगाएंगे और सेम इसी तरीके से यहाँ भी एक मार्क लगा लेंगे सेंटर के लिए और दोनों सेंटर को सेंटर से मैच करते हुए सिलाई लगा लेंगे। बेल्ट वाले फैब्रिक को टॉप के साथ पिन अप कर लेंगे जिससे सिलाई के टाइम पर ये बेल्ट इधर उधर नहीं हो। और देखिए मैंने टॉप को सीधे में रखा हुआ है और ये फैब्रिक को जो मैंने उल्टा करके रखा है। तो इसी तरीके से बेल्ट को टॉप के साथ स्टिच कर लेना है। देखिए इस तरह से बेल्ट वाले फैब्रिक को मैंने जॉइन कर लिया है। अब बेल्ट के कॉर्नर्स को फिनिशिंग देने के लिए इस तरह से डबल में फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसके कॉर्नर्स को बनाने के लिए इस तरह से क्रॉस में सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। यहाँ आपको टोटल चार कॉर्नर्स सेम प्रोसेस से स्टिच करके रेडी कर लेना है। तो देखिए बेल्ट्स के दोनों कॉर्नर्स को इसी तरीके से बना लेना है। अब इतनी दूरी तक इस बेल्ट को स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने इस तरह से दोनों कॉर्नर्स को स्टिच कर लिया है और स्टिच कर लेने के बाद इसे मैंने पलट लिया है। अब आगे की सिलाई के लिए टॉप को मैंने उल्टा कर लिया है और बेल्ट की जो किनारी है इसे हम डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर पिन से सिक्योर कर लेंगे बेल्ट को। अब जो है इसे यहाँ पर स्टिच कर लेना है। तो बेल्ट से स्टार्ट करेंगे। बेल्ट के दोनों किनारे को अंदर की ओर डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। और देखिए सिलाई लगाते हुए अब हम यहाँ तक आ गए। यहाँ भी बेल्ट को हाफ इंच अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे और इसी तरीके से सिलाई लगाते जाएंगे। अब बेल्ट के इस दूसरे हिस्से पर आ गए। यहाँ भी बेल्ट को डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे और अब धागे को कट कर लेंगे। तो देखिए बेल्ट को मैंने फ्रंट पार्ट में अटैच कर लिया है। सेम इसी तरीके से दूसरे पार्ट में भी बेल्ट को अटैच कर लेना है। और ये आप देख सकते हैं मैंने दोनों बेल्ट को अटैच कर लिया है। एंड फाइनली हमारी ये wrap Top बनकर रेडी है। और इसे वेयर कैसे करना है वो मैं बताती हूँ। तो देखिए इस टॉप को इस तरह से डाल लेना है और फ्रंट वाले बेल्ट को बैक साइड में बांध लेना है और बैक वाले पोर्शन के बेल्ट को फ्रंट साइड में बांध लेना है। एंड ये है टॉप का फाइनल लुक। सो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. धन्यवाद।